झारखंड के जिला सिमडेगा के बानो प्रखंड के हुरदा में बरसों से लगने वाला ईद मेला इस बार नहीं लगा। आपको बताते चलें कि क्षेत्र का हुरदा मेला लोगों के लिए मनोरंजन का एक साधन है। मेले में विभिन्न प्रकार के खेल तमाशा लोगों के मनोरंजन के लिए आते हैं। इस संबंध में पूर्व विधायक प्रतिनिधि सचिन बड़ाइक ने बताया कि इस वर्ष मौसम तो ठीक है, परंतु कोरोना महामारी के कारण सरकार द्वारा दी गई गाइडलाइन के अनुसार भीड़ भाड़ नहीं करना है, इस कारण मेला नहीं लगाया गया। केवल शाम को पहान गोसनर जोजो के द्वारा इंद्र देव की पूजा कर परंपरा को जीवित रखा गया। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मेला का टाप छतरी गाड़ा गया और क्षेत्र की कुशलता व इंद्र देव से अच्छी फसल होने की कामना की गई।
आज ग्राम पंचायत जमतई के हुरदा में ईंद मेला का दिन है, लेकिन ईंद मेला के अवसर में हमारे जो लोकल पहान हैं वो पहान पूजा किए शांतिपूर्वक और आज शांतिपूर्वक ही सिर्फ पूजा पाठ ही किया गया। लेकिन ये पूजा पाठ कई सालों से चल रहा है और हर हमेशा यहाँ पर हर्षोल्लास के साथ त्यौहार मनाया जाता है। लेकिन ये लॉकडाउन के कारण इस बार शांतिपूर्वक सरकार के आदेश के अनुसार पालन करते हुए आज सिर्फ पूजा विधि संपन्न करते हुए ईंद पर्व को मनाया जा रहा है। तो दो बात हम लोग इस गांव के पहान से बातचीत करेंगे। जोहार पहान महोदय, तो बीते समय में जिस तरह से हो रहा था तो आज जो नहीं हो पाया तो क्या कारण है?
जोहार। तो इसमें क्या है, लॉकडाउन के चलते खाली इन साल पूजा खाली हो रहा है और खेल प्रोग्राम नहीं जा रहा है।
अच्छा, तो <clears throat> यही है। और हमारे फिर से कुछ कि इस बार नाच गान नहीं हो रहा है तो कैसा लग रहा है?
अच्छा नहीं लग रहा है।
अच्छा नहीं लग रहा है। तो वो लोग तो आरती देवी बोल रहा है पाँच हजार छह हजार में ही नाच गान के लिए मांग रहा है।
तो हाँ, तो आज यहाँ पर झंडा जो गाड़ा गया है ये ऊपर में टोपर फहरा हुआ है, छतरी है। इसका मतलब है कि यहाँ पर इंद्रदेव का पूजा पाठ संपन्न हो गया है और आज के लिए जो इंद्र का कार्यक्रम है बाकी नहीं हो रहा है, इसीलिए यहीं पर आज का कार्यक्रम को समाप्त किया जाता है। और सभी लोग अपने अपने घर मायूस होकर के जा रहे हैं कि हर समय तो यहाँ पर गाजा बाजा होता था, लेकिन गाजा बाजा नहीं हो पा रहा है। धन्यवाद।
Akhand Bharat News के लिए शिवनंदन बड़ाईक की रिपोर्ट, सिमडेगा।